हेलो दोस्तों, मैं हूँ Renuka Dora. आज मैं लेकर आई हूँ chicken chilli. बिल्कुल आप विश्वास नहीं करोगे कितना टेस्टी बना है। रेस्टोरेंट और ढाबा से भी बेहतर बना है घर पे और बहुत ही स्वादिष्ट बना है। आप इस तरह से बनाओगे तो रेस्टोरेंट और ढाबा को भूल जाओगे। घर पे इतना टेस्टी और यम्मी बना सकते हैं। सारा परिवार में आपके सारे लोग बैठ के आराम से इसका एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैं यहाँ chicken ली हूँ, अंडा, शिमला मिर्च, प्याज, मिर्च और मिर्चा, लहसुन, अदरक सबको मैं यहाँ पे काटी हूँ। तो जब भी आप चिल्ली के लिए सब्ज़ी काटेंगे तो थोड़ा बड़ा टुकड़ा ही काटना है। शिमला मिर्च और प्याज दोनों बड़े टुकड़े में काटे हैं और अदरक लहसुन को हम बारीक काट लिए हैं। तो देखिए इस तरह से चिल्ली के लिए छोटा छोटा पीस काट के रखना है chicken का, तभी जाके चिल्ली बनता है, बहुत अच्छा बनता है। इस तरह से छोटा पीस कर लेंगे हम chicken का और एक अंडा है। तो देखिए एक बर्तन में हम chicken डाल दिए हैं और एक अंडा इसमें फोड़ के डाल दिए हैं। रेस्टोरेंट और कहीं पे आप देखोगे तो यहाँ पे वा, वाइट वाला हिस्सा ही डालते हैं, येलो वाला हिस्सा नहीं डालते, पर मैं दोनों डाल दी हूँ। इससे कुछ ख़राब टेस्ट नहीं लगेगा। एक चम्मच यहाँ पे हम कॉर्नफ्लोर डालें और एक चम्मच मैदा डाले हैं और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अंडा इसलिए डाले हैं कि ये फूलेगा और सॉफ्ट बनेगा, बहुत अच्छा बनेगा, इसलिए इसको अंडा डाला जाता है। और यहाँ पे वन पिंच मैंने एक चुटकी यहाँ पे हम ऑरेंज कलर डाले हैं, ऑरेंज फूड कलर। बहुत ही आप चाहे तो नहीं भी डाल सकते, पर हम रेस्टोरेंट या ढाबा जैसे बना रहे हैं तो हम यहाँ पे थोड़ा सा कलर डालेंगे। इससे क्या होता है, देखने में लुक अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो इस तरह से हम डाल के इसको अच्छी तरह से हाथों से हम मिला लेंगे। पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिना पानी का ये बनता है क्योंकि इसमें अंडा डाले हुए हैं। और chicken में ऐसे, chicken में इस तरह से मिलाएंगे तो पूरा अच्छी तरह से मिल जाएगा। अब आपको लगा कि इसमें थोड़ा सा पानी का ज़रूरत है तब थोड़ा सा डालेंगे, नहीं तो बिना पानी का ही ये अच्छी तरह से मिल जाएगा। तो इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम कुकिंग ऑयल यानी रिफाइन ऑयल से बनाएंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा हम रिफाइन ऑयल डाल दिए। आप चाहे तो और भी डाल सकते हैं, पर मैं थोड़ा तेल में ही बनाऊंगी। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है, chicken का पीस लेके एक एक करके हम इसमें डालेंगे। देख सकते हैं इस तरह से डालेंगे। और ये जब भी हम chicken डालते हैं इस तरह से खुला, क्योंकि ये खुला खुला बनेगा और अच्छा बनेगा। और ये अंडा डाली हूँ इसमें तो ये फूलेगा भी। तो इस तरह से डाल के हम इसको पकौड़ी बना लेंगे। आप चाहे तो इस तरह से भी आप पकौड़ी का एंजॉय कर सकते हैं चाय के साथ। तो इस तरह से हम बनाएंगे, देखिए। और अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर करना। चैनल पर नहीं हो तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें, जब भी मैं न्यू वीडियो डालूँ आप तक पहुँच जाए। इसी तरह हमें हमारे वीडियो को सपोर्ट करते रहना दोस्तों। मैं बहुत सारे वीडियो बनाई हूँ खाने से, नॉन वेज भी वेज भी, तो आप मेरे वीडियो को ज़रूर देखना, जाके मेरे वीडियो वीडियो में ज़रूर विजिट करना। बहुत आपको बहुत ही मतलब ट्रिक के साथ मैं बताती हूँ खाना, तो आपको अच्छा लगेगा। देखिए हम यहाँ पे एक चम्मच सॉस एक प्लेट में डाल रही हूँ और यहाँ पे जैसे एक चम्मच मैं यहाँ विनेगर डाली हूँ, एक चम्मच यहाँ पे सोया सॉस और दो चम्मच के करीब यहाँ पे टमाटो सॉस डाल रही हूँ। chicken जब बन जाता है तो हम उसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इस तरह से हम सॉस को तैयार करके रखेंगे और एक प्लेट में हम यहाँ पे कॉर्नफ्लोर एक चम्मच लेकर और उसमें पानी डाल के इसका घोल तैयार करके रखेंगे। सारा चीज़ हम यहाँ पे रेडी करके रखेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसको मिला लेंगे, इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे हम सारा चीज़ यहाँ रेडी करके रखे हैं, प्याज, मिर्चा। और देखिए प्याज और कैप्सिकम को मैं बड़ा टुकड़ा में ही काटी हूँ। यहाँ पे अदरक, लहसुन और मिर्चा सबको बारीक काटी हूँ और सॉस तैयार करके रखे हैं, कसूरी मेथी है और chicken फ्राई करके रखी हूँ। अगर आप इस तरह से रेडी करके रख लेना है, जब आप खाना चाहते हो तब आप पाँच दस मिनट के लिए इसको आप रेडी कर सकते हैं, ये तुरंत बन जाता है, पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाता है। अगर आप सब चीज़ काट के और सब चीज़ रेडी करके रखेंगे तो। एक कढ़ाई पे हम दो चम्मच तेल डाल दिए हैं। अब यहाँ पे हम बारीक कटे हुए लहसुन और अदरक डाल देंगे। साथ में यहाँ पे मिर्चा भी डाल देंगे। हमको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, चिल्ली में ज़्यादा फ्राई नहीं होती है। सारा चीज़, सारा सब्ज़ी कच्चे ही रहती है, क्रंची लगती है, तो इसे हल्का से ही हम इसे फ्राई भूनेंगे, इसलिए इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए हम प्याज डाल दिए हैं और साथ में ही हम शिमला मिर्च भी डाल दिए हैं और दोनों को थोड़ा पाँच मिनट के लिए हम थोड़ा इस तरह से हम चला लेंगे। तो दोस्तों मेरे जाके मेरे चैनल पे ज़रूर जाना, देखना वेज वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन सारे सब मैं वहाँ पे वीडियो बनाई हूँ और बहुत सारे वीडियो में मैं ट्रिक्स भी बताई हूँ ताकि आप जो भी वीडियो बनाएं आपका आपका खाना ख़राब ना हो। तो देखिए जितना सॉस है यहाँ पे डाल दिए हैं, तो यहाँ सॉस डाल के हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। देख सकते हो मैं ज़्यादा फ्राई नहीं कर रही हूँ, हल्का ही कर रही हूँ। अब यहाँ पे जो chicken हम तल के रखे थे chicken डाल देंगे और chicken डाल के हम इसे भी मिला लेंगे। अब इसमें गोल मिर्च डालेंगे, हाफ चम्मच से भी थोड़ा कम, मैंने पंद्रह दस पंद्रह दाने को पीस के इसमें डाल सकते हैं पाउडर करके। और यहाँ पे कसूरी मेथी डाल रही हूँ। कसूरी कसूरी मेथी को थोड़ा सा आप क्रश करके डालिए तो अच्छा स्वाद आता है। और यहाँ पे ख़ास इंग्रेडिएंट भी डालूंगी, आप ध्यान से देना। यहाँ पे नमक डाले हैं, नमक आप ध्यान से देना क्योंकि पहले भी हम नमक डाले थे। और जो कॉर्न कॉर्नफ्लोर को हम पानी में घोल के रखे थे वो डाल देंगे।
तो देखिए कितना फटाफट कितना जल्दी बन रहा है, आप देख सकते हैं कि सा, सारा चीज़ रेडी रहने से कितना जल्दी बनता है। और ये है ख़ास मसाला, मतलब chicken पाउडर, chicken मसाला बहुत लोग नहीं डालते हैं, पर इसको आप डाल के देखिएगा आपका chicken में कितना टेस्ट आएगा, chicken का स्वाद, chicken chilli का स्वाद और बढ़ के उभर के आएगा। तो आप chicken का मसाला ज़रूर डालिएगा एवरेस्ट का, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो दोस्तों ये बन के रेडी है, गर्मा गर्म प्लेट में डाल के सर्व कीजिए। तो कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और ज़रूर इस तरह से बनाना। मिलते हैं फिर से घर के बने इंग्रेडिएंट्स के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।